Pro kabaddi का दसवां सीजन का ऑक्शन बहुत पहले ही खत्म हो चुका है एंड जैसे कि आपको पता है कि ऑक्शन के बाद कई ऐसी टीमें हैं जो यहाँ पे अपने स्क्वाड को रीबिल्ड की है एंड इस रीबिल्ड के कारण यहाँ पे बहुत सारे नए कॉम्बिनेशन हमें देखने को मिला है। डिफेंस में cover duo, corner duo and साथ ही साथ यहाँ पे Raiding Duo में भी देखने को मिला है। इस वीडियो में आपको PKL Season 10 के लिए सभी टीम्स के raiding Duo के बारे में बताने वाला हूँ एंड इस वीडियो में हम रैंकिंग के द्वारा सभी 12 टीमों के raiding Duo के बारे में जानने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो के एंड तक बने रहिए। तो ट्वेल्थ नंबर से स्टार्ट करते हैं एंड एक नंबर तक पहुंचेंगे एंड ये raiding Duo का जो रैंकिंग है इसे ज़्यादा सीरियसली मत लीजिएगा। हर एक टीम का जो raiding Duo या फिर ट्रायो भी हम कह सकते हैं वो स्ट्रांग है। एंड स्टार्ट करते हैं नंबर 12 के साथ। तो नंबर 12 पे मैंने यू मुंबा को रखा है। यू मुंबा की टीम की तरफ से raiding Duo में देखने को मिलेंगे वो यहाँ पे गुमान सिंह एंड जय भगवान का जोड़ी है। गुमान सिंह एंड जय भगवान अगेन इस सीजन Raiding Duo के तौर पे देखने को मिल जाएंगे एंड इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही इंटरेस्टिंग हो सकता है। पिछले सीजन दोनों ही प्लेयर्स ने अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया था, जहां पे 18 मैचेस में 137 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया गुमान सिंह ने एंड वहीं पे जय भगवान ने 19 मैचेस में 75 रेड पॉइंट स्कोर किया। नंबर 11 की बात की जाए तो नंबर 11 पे मैंने हरियाणा स्टीलर्स को रखा है। हरियाणा स्टीलर्स की टीम की तरफ से टॉप Raiding Duo जो सबकी नजरें रहने वाली है वो यहाँ पे सिद्धार्थ देसाई एंड चंद्र रंजीत पे रहने वाली है। सिद्धार्थ देसाई ने पिछले सीजन 17 मैचेस में 142 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। वहीं पे चंद्र रंजीत ने 17 मैचेस में 95 रेड पॉइंट स्कोर किया। तो चंद्रन का जो सीजन था वो इतना भी अच्छा नहीं गया, वहीं पे सिद्धार्थ देसाई का सीजन अच्छा गया। तो ये दो जो Raiding Duo है जो हमें पहली बार देखने को मिलेगा वो कैसा परफॉर्म करता है वो तो हमें सीजन 10 के दौरान ही पता चलेगा। नंबर 10 पर मैंने patna pirates को रखा है। patna pirates की टीम की तरफ से हमें Raiding Duo में देखने को मिल जाएंगे सचिन तनवर एंड मंजीत दहिया। मंजीत दहिया एक नए एडिशन है patna pirates के स्क्वाड में। सचिन तनवर ने पिछले सीजन 20 मैचेस में 176 रेड पॉइंट स्कोर किया था एंड वहीं पे मंजीत दहिया ने 22 मैचेस में 149 रेड पॉइंट स्कोर किया था। तो दोनों ही एक बहुत ही बड़े खिलाड़ी है, दोनों ही के पास काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है एंड इन दोनों का कॉम्बिनेशन इस बार कैसा परफॉर्मेंस दिखाता है वो तो इंटरेस्टिंग होगा कि कैसा परफॉर्मेंस दोनों ही प्लेयर साथ में दिखाते हैं। नंबर 9 पे मैंने defending champion Jaipur Pink Panthers को रखा है। जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम की तरफ से Raiding Duo में देखने को मिलेंगे अर्जुन देसवाल एंड वी अजीत कुमार। ये दोनों ही बहुत ही अच्छे प्लेयर है। अर्जुन देसवाल टॉप रेडर थे पिछले PKL Season 9 के, 24 मैचेस में 294 96 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था एंड वहीं पे वी अजीत कुमार ने 21 मैचेस में 100 रेड पॉइंट स्कोर किया था। तो दोनों ही काफी एक्सपीरियंस रेडर्स है एंड इनका अगेन डुओ हमें इस बार के पीकेएल सीजन में देखने को मिल जाएगा। नंबर आठ की बात की जाए तो नंबर आठ पे मैंने पिछले सीजन की रनर्स अप टीम पुनेरी पलटन को रखा है। पुनेरी पलटन की टीम की तरफ से रेडिंग डुओ में देखने को मिल जाएंगे असलम इनामदार एंड मोहित गोयत। ये दोनों की जोड़ी इस बार कमाल मचा सकती है, पिछले बार भी कमाल मचाया था। 17 मैचेस में 138 रेड पॉइंट्स असलम ने स्कोर किए थे एंड वहीं पे 17 मैचेस में 120 रेड पॉइंट्स मोहित गोयत ने स्कोर किए थे। तो ओवरऑल डिसेंट सा परफॉर्मेंस था एंड इस बार उम्मीद करते हैं कि इससे बेहतर परफॉर्मेंस दोनों मिलके दिखाए। नंबर सात पे मैंने गुजरात जायंट्स को रखा है। गुजरात जायंट्स के टीम से हमें रेडिंग डुओ में देखने को मिलेंगे राकेश सुंगरोया एंड प्रतीक दहिया। ये दोनों ही काफी अच्छे प्लेयर है, जहां पे प्रतीक दहिया एक बहुत ही यंग खिलाड़ी है जो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया। राकेश ने पिछले सीजन 17 मैचेस में 131 रेड पॉइंट स्कोर किए एंड वहीं पे प्रतीक दहिया ने 19 मैचेस में 178 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। तो ओवरऑल दोनों के आंकड़े अच्छे हैं एंड उम्मीद यही करते हैं कि इस बार ये दोनों प्लेयर साथ में और अच्छा परफॉर्मेंस दिखा पाए। अब यहाँ पे टॉप सिक्स टीम्स की तरफ बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ पीकेएल अब बहुत ही ज़्यादा करीब आ चुका है, डेली कुछ ना कुछ अपडेट्स आ रहे हैं। जरूर आपको यूट्यूब पे कुछ मेन टॉपिक पे ही वीडियो देखने को मिल रहा है, लेकिन Telegram पे मैं हर एक अपडेट न्यूज़ पीकेएल की कवर कर रहा हूँ। तो जिन्होंने भी ज्वाइन नहीं किया है, मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है Telegram चैनल को सबसे पहले जाके ज्वाइन कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे देने वाला हूँ, नहीं तो Telegram पे जाके आप at the rate sports univ seven search कर सकते हो, बिकॉज बहुत सारी ऐसी टीम्स है जो यहाँ पर रिप्लेसमेंट अनाउंस करने वाली है, बहुत सारे प्लेयर्स इंजर्ड हो चुके हैं एंड कुछ एक्सक्लूसिव अपडेट्स आते हैं तो वो भी मैं Telegram पे सबसे पहले शेयर कर रहा हूँ। तो जितने भी कबड्डी के फैंस है Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नंबर छः की बात की जाए तो नंबर छः पे मैंने बंगाल वॉरियर्स को रखा है। बंगाल वॉरियर्स की टीम की तरफ से टॉप रेडिंग डुओ में देखने को मिल जाएंगे मनिंदर सिंह एंड साथ ही साथ श्रीकांत यादव। ये दोनों ही प्लेयर्स बहुत ही बड़े प्लेयर है, जहां पे मनिंदर सिंह ने पिछले सीजन 21 मैचेस में 238 रेड पॉइंट स्कोर किया था एंड वहीं पे श्रीकांत यादव ने 21 मैचेस में 123 रेड पॉइंट स्कोर किया था। तो दोनों ही अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, जहां पे मनिंदर सिंह का मेन रोल रहने वाला है एंड श्रीकांत यादव सपोर्ट करते हुए दिख जाएंगे, तो जिसके कारण बंगाल का जो रेडिंग डुओ है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। नंबर पाँच की बात की जाए तो नंबर पाँच पे मैंने तमिल थलाइवास को रखा है। तमिल थलाइवास की टीम की तरफ से रेडिंग डुओ में देखने को मिल जाएंगे नरेंद्र कंडोला एंड साथ ही साथ अजिंक्य पवार। ये दोनों ही काफी अच्छे प्लेयर है, जहां पे नरेंद्र कंडोला अपने डेब्यू सीजन में बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए। 23 मैचेस में 243 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया एंड वहीं पे अजिंक्य पवार ने 22 मैचेस में 130 रेड पॉइंट स्कोर किया। तो दोनों ही का काफी अच्छा परफॉर्मेंस था पिछले पीकेएल सीजन में। नंबर चार की बात की जाए तो नंबर चार पे मैंने दबंग दिल्ली को रखा है। दबंग दिल्ली की टीम की तरफ से आ, हमें raiding duo में देखने को मिल जाएंगे नवीन कुमार एंड साथ ही साथ मीटू शर्मा। मीटू शर्मा एक नए एडिशन है दबंग दिल्ली के स्क्वाड में एंड नवीन एंड मीटू का जोड़ी इस बार कैसा परफॉर्म दिखाएगा वो तो इंटरेस्टिंग होने वाला है। नवीन कुमार ने पिछले सीजन 23 मैचेस में 254 रेड पॉइंट स्कोर किया था एंड वहीं पे मीटू शर्मा ने 20 मैचेस में 135 रेड पॉइंट स्कोर किया था। तो दोनों ही का परफॉर्मेंस काफी अच्छा था पिछले सीजन ओवरऑल एंड इस बार और अच्छा परफॉर्मेंस मीटू से मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं एंड नवीन कुमार तो अच्छे फॉर्म में दिख ही रहे। नंबर तीन की बात की जाए तो नंबर तीन पे मैंने तेलुगु टाइटंस को रखा है। तेलुगु टाइटंस की टीम की तरफ से हमें raiding duo में देखने को मिल जाएंगे पवन सहरावत एंड साथ ही साथ रजनीश दलाल। ये दोनों ही प्लेयर्स पिछले पीकेएल सीजन में नहीं खेल पाए। पवन सहरावत तो एक ही मैच खेले फिर इंजर्ड हो गए, पूरे सीजन के लिए रूल आउट हो गए। रजनीश दलाल भी इंजरी के कारण सिर्फ दो ही मैचेस खेल पाए, तो ये कहना मुश्किल है कि कैसा परफॉर्मेंस दिखाते हैं। पवन से तो मुझे उम्मीदें ज़्यादा है, रजनीश भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। तो दोनों ही अगर अच्छे फॉर्म में चलते हैं तो जो raiding duo है वो यहाँ पे बीस्ट मोड पे रहने वाला है। नंबर दो की बात की जाए तो नंबर दो पे मैंने बेंगलुरु बुल्स को रखा है। बेंगलुरु बुल्स की टीम की तरफ से raiding duo में देखने को मिलेंगे विकास कंडोला एंड साथ ही साथ भरत हुड्डा। विकास कंडोला पिछले सीजन ओवरऑल डिसेंट सा परफॉर्मेंस दिखाए थे, वहीं पे भरत हुड्डा काफी अच्छे फॉर्म में देखने को मिले। विकास कंडोला ने 24 मैचेस में 135 रेड पॉइंट स्कोर किया था एंड वहीं पे भरत हुड्डा ने 23 मैचेस में 279 रेड पॉइंट स्कोर किए थे। तो दोनों का ही परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था एंड इस बार उम्मीद करते हैं कि विकास कंडोला भी अपने प्राइम फॉर्म में आ जाए, जिसके कारण यहाँ पे बेंगलुरु बुल्स का raiding duo भी खतरनाक बन जाता है। अब यहाँ पे नंबर एक की तरफ बढ़ते हैं तो नंबर एक पे मैंने रखा है यूपी योद्धास को। यूपी योद्धास की टीम की तरफ से raiding duo में देखने को मिल जाएंगे प्रदीप नरवाल एंड सुरेंद्र गिल। आ, ये सेम डुओ रहेगा जो पिछले सीजन भी था एंड इस बार भी सेम है। प्रदीप नरवाल ने 22 मैचेस में 220 रेड पॉइंट स्कोर किया था पिछले पीकेएल सीजन में एंड वहीं पे सुरेंद्र गिल ने 14 मैचेस में 140 रेड पॉइंट स्कोर किया था। तो दोनों ही रेडर्स का जो एवरेज है हर मैच का 10 का निकल के आ रहा है, जिसके कारण यहाँ पे दोनों ही प्लेयर्स अच्छे फॉर्म में है एंड ये फॉर्म उम्मीद करते हैं कि इस बार भी बरकरार है, जिसके कारण अभी as of now on paper देखा जाए, उस खिलाड़ी की एबिलिटी को देखा जाए तो मुझे लगता है कि प्रदीप एंड सुरेंद्र गिल का जो raiding duo है वो यहाँ पे सबसे ज्यादा वॉच आउट होने वाला है। जो ज्यादा फैंस है यहाँ पे इन दोनों का डुओ पे नजरें रहने वाली है। वैसे तो हर एक टीम से और भी टाइप्स के डुओ बन सकते हैं, लेकिन ये मेरे हिसाब से रैंकिंग के अकॉर्डिंग एंड सभी टीम्स के raiding duo थे जो मैंने आपको बता दिया। आप अपने फेवरेट डुओ कमेंट करके बता सकते हो बाकी बारह टीमों से एंड आप अपने भी raiding duo बना सकते हो अपने फेवरेट टीम्स के, कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। एंड pro kabaddi का जो दसवां सीजन है वो यहाँ पे फ्री लाइव आने वाला है, जो काफी अच्छी खबर है। लेकिन इसमें एक ट्विस्ट है, वो क्या ट्विस्ट है वो जानने के लिए आप लेफ्ट साइड पे क्लिक करके उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। एंड राइट साइड पे मैंने कुछ बड़े साइनिंग्स के बारे में बताया जो हमें अपकमिंग डेज में देखने को मिल सकता है। आपने वो वाला वीडियो चेकआउट नहीं किया है तो उसे भी चेकआउट कर सकते हो क्लिक करके।
तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.